नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज का यह वीडियो आपके यूपी टेट एग्जाम के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें आज हम संस्कृत के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। तो आप सभी लोग यह वीडियो ध्यान से देखिए, एक एक प्रश्न को अच्छे से देखिए और उसका उत्तर भी कमेंट में बताइए। तो चलिए, पहला प्रश्न है आपके सामने, बालकैः हसते वाक्य में वाच्य परिवर्तन होगा। इसमें आपको वाच्य परिवर्तन बताना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, वाच्य किसे कहते हैं पहले आप ये देख लीजिए। देखिए, वाच्य जो है वाक्य की उस दशा को कहा जाता है जिससे हमें यह पता चल सके कि वाक्य के प्रयोग में कर्ता की प्रधानता है या कर्म की प्रधानता है या फिर भाव की प्रधानता है। उसे हम क्या कहते हैं? उसे वाच्य कहते हैं। अगर आपसे एग्जाम में पूछ ले कि वाच्य कितने प्रकार के होते हैं तो आपका जवाब होगा संस्कृत में वाच्य तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन होते हैं? कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। तो इसमें आप देखिए दोस्तों, बालकई हसते का जो वाच्य परिवर्तन होता है वह होता है बालकाह हसंती, ठीक है। अगर आपसे बालकः हसति का वाच्य परिवर्तन पूछ ले तो आपका जवाब होगा बालकेन हस्यते। और बालिका हसति का वाच्य परिवर्तन क्या होता है? इसका होता है बालिकया हस्यते। तो वाच्य परिवर्तन से एक प्रश्न जरूर एग्जाम में पूछा जाता है, तो इसलिए आप लोग इसे भी अच्छे से देख लीजिए। नेक्स्ट है दोस्तों, शिक्षण प्रक्रिया किस सीमा तक सफल है इसका पता लगाया जाता है। कैसे आप पता लगाएंगे? मूल्यांकन से, समाज से, प्रधानाचार्य से। आपका जवाब होगा मूल्यांकन विधि से, ठीक है। देखिए दोस्तों, शिक्षण प्रक्रिया किस सीमा तक सफल है या नहीं सफल है इसका पता आप मूल्यांकन विधि से लगा सकते हैं। नेक्स्ट है, अच्छे पठन के गुण बताए गए हैं मनुस्मृति में, याज्ञवल्क्य शिक्षा में, अर्थशास्त्र में, तो निरुक्त, और लास्ट है निरुक्त में। आपका जवाब क्या होगा? इसमें देखिए, अच्छे पठन के जो गुण है दोस्तों वह आपको याज्ञवल्क्य में बताए गए हैं। इसमें बताया गया है कि किसी पाठ को कैसे पढ़ा जाए ताकि उसकी विषय वस्तु का सहज ज्ञान हो सके। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, हितोपदेश का संबंध किस विधि से है? सूत्र विधि से, कहानी विधि से या भाषण विधि से या उपरोक्त सभी से? आपका जवाब होगा हितोपदेश ये कहानी विधि से संबंधित है। किससे संबंधित है? कहानी विधि से संबंधित है। अगर आपसे पूछा जाए कि हितोपदेश ये जो है किसकी रचना है तो आपका जवाब होगा नारायण पंडित की रचना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, सभी आप लोग ध्यान से देखिए। संस्कृत शिक्षण में कठिन उच्चारण वाली ध्वनियों के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? सक्रियता का सिद्धांत, क्रमबद्धता का सिद्धांत, अभ्यास का सिद्धांत। तो आपका जवाब क्या होगा? अभ्यास का सिद्धांत। देखिए दोस्तों, जो संस्कृत में कठिन उच्चारण वाली ध्वनियां हैं उन्हें आप अभ्यास के सिद्धांत द्वारा अच्छे से उनका उच्चारण करना सीख सकते हैं। तो अभ्यास का सिद्धांत महत्वपूर्ण है। अर्थ समझते हुए वैदिक मंत्रों के सस्वर पाठ को क्या कहा जाता है? तो इसमें देखिए पारायण विधि, सूत्र विधि, वाद विवाद विधि। आपका जवाब क्या होगा? देखिए, अर्थ समझते हुए वैदिक मंत्रों के सस्वर पाठ को हम पारायण विधि के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ए ऑप्शन आपका सही है। एक एक प्रश्न अच्छे से देख लीजिए, प्रैक्टिस के तौर पर देखिए, ताकि एग्जाम में आपको अगर ये प्रश्न आ जाए तो आसानी से कर पाए। हरिश धन सेते में संधि किस सूत्रानुसार होती है आपको यह बताना है। हरीश धन शेते में संधि बताना है। तो इसमें कौन सी संधि है दोस्तों? इसमें आपका अस्तो अश्चुना अश्चु संधि है। ए ऑप्शन आपका सही है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अब देखते हैं। पूर्व पदार्थ प्रधान होता है, आपको बताना है कि पूर्व पदार्थ प्रधान किस समास में होता है? तत्पुरुष समास में, बहुव्रीहि समास में, द्वंद्व समास में या अव्ययी भाव समास में। तो आपका जवाब होगा दोस्तों अव्ययी भाव समास। क्या होगा? अव्ययी भाव समास में पूर्व पद प्रधान होता है। ठीक है, अर्थात जिसमें जो है पूर्व पद की प्रधानता होती है और सामासिक या समास पद अव्यय होता है, वहां अव्ययी भाव समास होता है। ठीक है, अगर इसके और एग्जाम्पल की बात करें दोस्तों तो जैसे यथाशक्ति हो गया, इसमें अव्ययी भाव समास होता है। ठीक है, यथाक्रम हो गया, इसमें अव्ययी भाव समास होता है। ऐसे प्रश्न भी एग्जाम में पूछे जाएंगे, ध्यान से एक एक प्रश्न आप लोग देखिए, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, आप लोग इसे ध्यान से देखिए। वीडियो आपको अच्छा लग रहा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और कमेंट में बताइए कि यह वीडियो आपको कैसा लग रहा है। जिस समास में पहला पद संख्यावाची हो वह समास होता है, आपको इसमें बताना है द्विगु, द्वंद्व, कर्मधारय या तत्पुरुष। आपका जवाब क्या होगा इसमें दोस्तों? आपका जवाब होगा कि जिस समास में पहला पद संख्यावाची होता है उसे हम द्विगु समास कहते हैं। क्या कहते हैं? द्विगु समास कहते हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट है, पुटपाक प्रतीकासो समय रामस्य करुणो रसः किस कवि से संबंधित है? आपको यह बताना है। ठीक है, तो इसमें आप देखेंगे कालिदास, भास, भवभूति या अश्वघोष। आपका जवाब होगा दोस्तों यह जो है भवभूति से संबंधित है। किससे संबंधित है? भवभूति से संबंधित है। भवभूति दोस्तों ये संस्कृत के महान कवि माने जाते हैं या कह सकते हैं सर्वश्रेष्ठ नाटककार भी ये माने जाते हैं। इनकी जो रचना है वह है मालती माधव, इसमें जो है इनके बारे में जानकारी दी गई है। और अन्य इनकी रचनाओं की अगर बात करें दोस्तों भवभूति की, तो आपका जवाब है महावीर चरितम और उत्तर रामचरितम और मालती माधवम, ये इनकी जो है प्रमुख रचनाएं हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे अब। ये सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं। क्वा सूर्य प्रभो वंशः क्वा चाल्प विषयामति पंक्ति किस ग्रंथ से उद्धृत है? आपको यह बताना है। रघुवंशम से, अभिज्ञान शाकुंतलम से, उत्तर रामचरितम से, मेघदूतम से। तो इसमें आप लोग बताइए आपका जवाब क्या होगा? आपका जवाब होगा दोस्तों रघुवंशम से। यह जो है रघुवंशम ग्रंथ से लिया गया है। रघुवंशम की रचना किसने की थी? तो कालिदास ने इसकी रचना की थी, यह भी आप लोग जानते रहिए। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब। कौन्तेय पद में कौन सा प्रत्यय विद्यमान है आपको यह बताना है। तो इसमें आप देखिए कौन्तेय पद में दोस्तों आपका ढक प्रत्यय है। कौन सा प्रत्यय है? ढक प्रत्यय है। प्रत्यय से भी संस्कृत में प्रश्न जरूर एक पूछा जाता है, इसलिए आप लोग इसे भी अच्छे से तैयार कर लीजिए। ठीक है, तो प्रत्यय किसे कहते हैं आपको पता ही होगा। प्रत्यय से मतलब हमारा यह होता है दोस्तों कि उन वर्णों या समूहों को हम प्रत्यय कहते हैं जो किसी शब्द के अंत में उसके अर्थ में विशेषता लाने के लिए लगाए जाते हैं। तो इस तरह से आपका इसमें कौनते में ढक प्रत्यय है। कर्तृ शब्द में कौन सा प्रत्यय है अगर यह पूछा जाए तो आपका जवाब होगा कर्तृ शब्द में त्रिच प्रत्यय है। कौन सा है? त्रिच प्रत्यय। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, उपंगम में कौन सा समास है। समास से भी प्रश्न जरूर पूछेगा। तो इसमें आप देखिए तत्पुरुष समास, अव्ययभाव समास, कर्मधारय समास या द्विगु समास। तो प्रैक्टिस के तौर पर दोस्तों इसे आप लोग देखते चलिए, कमेंट में बताइए इसमें कौन सा है। उपंगम में आपका अव्ययी भाव समास है। कौन सा समास है दोस्तों? इसमें आपका अव्ययी भाव समास होता है। तो जिसमें पूर्व पद की प्रधानता होती है उसे हम अव्ययी भाव समास कहते हैं, या सामासिक पद उनका अव्यय होता है उसे हम अव्ययी भाव समास कहते हैं, जैसे कि प्रतिदिन, यथाशक्ति या यथाक्रम। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, किरातार्जुनीयम में अर्जुन भगवान शंकर से किस अस्त्र की प्राप्ति करते हैं? पाशुपत की, चक्र की या गदा की? तो आपका जवाब क्या होगा? आपका जवाब होगा पाशुपत अस्त्र की। ए ऑप्शन आपका इसमें सही होगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अब देखेंगे, उत्तर रामचरितम कृति है, यह किसकी कृति है दोस्तों आपको यह बताना है। तो इसमें देखिए दंडी, भवभूति, भास, श्रीहर्ष। आपका जवाब क्या होगा? आपका जवाब होगा कि उत्तर रा, उत्तर रामचरितम यह जो है भवभूति की रचना है। ठीक है, तो रचनाओं से प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेगा, तो इसे भी आप लोग देखते चलिए। नेक्स्ट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यह भी प्रश्न पूछा जाता है, अंतःस्थ वर्ण किसे कहते हैं? तो अंतःस्थ वर्ण दोस्तों इसे आप लोग याद रखना, या वा रा ला, ये चारों अंतःस्थ वर्ण होते हैं। ठीक है, अंतःस्थ वर्ण जो होते हैं दोस्तों, इनका जो उच्चारण होता है वो जीभ, तालु, दांत और ओठों के परस्पर सटाने से होता है, लेकिन कहीं भी इनका पूर्ण स्पर्श नहीं होता है। या को आप बोलेंगे या, इसका जो है कभी जो है ओठ का या फिर जो है दांत का, जीभ का कहीं स्पर्श नहीं होता है। ठीक है, उष्म व्यंजन अगर आपसे पूछा जाए तो उष्म व्यंजन आपका क्या होता है? उष्म व्यंजन दोस्तों आपका होता है शाखा शाहा, शाखा शाहा, डी ऑप्शन आप देखिए, यह जो है ऊष्म व्यंजन होता है। ऊष्म व्यंजन दोस्तों जो घर्षण से उत्पन्न होता है या उसे हम ऊष्म व्यंजन कहते हैं। ठीक है, तो श ख श ह ये आप बोलेंगे तो ये घर्षण इसमें उत्पन्न होता है। तो इसे भी आप लोग ध्यान से देख लीजिए, याद कर लीजिए। दैत्यारि में कौन सी संधि है आपको यह बताना है। तो आप देखिए इसमें दैत्यारि का संधि विच्छेद करेंगे तो दैत्य धन अरिह होता है। क्या होता है? दैत्य धन अरिह होता है। इसमें आपका स्वर संधि है। ये ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, नायिका का संधि विच्छेद होगा। नायिका में आपको संधि विच्छेद बताना है तो नय धन अकह क्या होता है? नय धन अकह, तीसरा ऑप्शन दोस्तों इसमें आपका राइट है, यह नायिका का संधि विच्छेद होता है। चलिए नेक्स्ट अब देखेंगे, इंपॉर्टेंट है, संधि से भी प्रश्न पूछा जाएगा, इसलिए ध्यान से देख लीजिए। अछड़ा काढ़ा अछड़ा काढ़ा, इसमें अछड़ा शब्द के साथ विभक्ति इस सूत्र से प्रयुक्त है, मतलब कि किस सूत्र से प्रयुक्त है इसे आपको बताना है। आपका जवाब होगा येनांग विकारः। क्या होगा? येनांग विकारः सूत्र इसका इसमें प्रयोग किया गया है। ठीक है, तो येनांग विकारा का अर्थ क्या होता है दोस्तों कि जिस अंग में विकार होता है, जिस अंग में विकार होता है उसे हम एनांग विकारा कहते हैं। तो इसमें देखिए अंग विकृत की अवस्था जहां पे होती है उसमें जो है सदैव तृतीय विभक्ति का प्रयोग किया जाता है, यह भी आप लोग जानते रहिए। नेक्स्ट है, परस्मैपदी देने के अर्थ में दा धातु से प्रथम पुरुष बहुवचन में रूप बनेगा। देखिए रूप आपको जरूर याद करके जाना है, रूप से निश्चित रूप से प्रश्न देखने को आपको मिलेगा। तो इसमें आपका सही जवाब क्या होगा? ददत होगा। दा धातु से प्रथम पुरुष बहुवचन का जो रूप होता है वह ददत होता है। अगर आपसे इसमें पूरा द धातु का प्रथम पुरुष का रूप पूछा जाए तो क्या होगा? ददाति दत्तः ददति, ददाति दत्तः ददति होता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब। द्वैधि द्वैधिक पंचशतम किस संख्या का वाचक है, आपको यह बताना है। देखिए यह भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इसमें आपका जवाब क्या होगा आप लोग बताइए। इसमें आपका जवाब होगा 502, यह डी ऑप्शन आपका सही है। ठीक है, और अगर आपसे 25 के बारे में पूछा जाए कि 25 को संस्कृत में क्या कहते हैं तो आपका जवाब होगा पंचविंशति बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पंचविंशति। और अगर बावन के बारे में पूछा जाए कि बावन को संस्कृत में क्या कहते हैं तो द्विपंचाशत कहते हैं। और 50 के बारे में पूछा जाए तो 50 को क्या कहते हैं? पंचाशत कहते हैं। यह भी आप लोग जानते रहिए। जल निधि पद का पर्याय शब्द बताना है। देखिए कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है, पर्याय से भी प्रश्न पूछेगा। तो जल निधि पद का पर्याय आपको बताना है, तो यह जो है समुद्र का पर्याय होता है। ठीक है, किसका पर्याय है यह? समुद्र का पर्याय होता है। समुद्र को इसको हम और भी नामों से जानते हैं, जलनिधि, वारिधि, ठीक है, जलधि, इन सब नामों से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट अब देखेंगे, नदी शब्द से सप्तमी विभक्ति एक वचन में रूप बनेगा। फिर से प्रश्न आ गया, तो कौन सा इसमें विकल्प आपका सही होगा? आपका सही होगा इसमें नद्याम। क्या होगा? नदी शब्द से सप्तमी विभक्ति एक वचन का रूप नद्याम होता है दोस्तों, इसको आप लोग याद रखिएगा। पूरा अगर आपसे पूछा जाए इसका जो प्रथम पुरुष है तो वह होगा नदी नद्यो नद्यः। चलिए नेक्स्ट है, अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। रामम विना जीवितुम नोत्सहे, सही है। रामेण विना जीवितुम नोत्सहे, यह भी सही है। रामात विना जीवितुम नोत्सहे, यह भी सही है। लास्ट चौथा है, रामस्य विना जीवितुम नोत्सहे, यह आपका गलत है, यही आपका अशुद्ध है, यही आपको इसमें बताना था। ठीक है, तो डी ऑप्शन आपका इसमें राइट है। नेक्स्ट है, इंपॉर्टेंट है, आप देखिए, बृहत्त्रयी में नहीं गिना जाता है। क्या नहीं गिना जाता है? रघुवंशम, किरातार्जुनीयम, नैषधीचरितम या शिशुपालवधम। आपका जवाब क्या होगा? आपका जवाब होगा दोस्तों ये रघुवंशम।
बृहत्रयी में रघुवंशम नहीं गिना जाता है। बृहत्रयी में कौन कौन गिने जाते हैं? केवल किरातार्जुनीयम, नैषधी चरितम गिना जाता है और शिशुपाल वधम गिना जाता है। ये सब बृहत्रयी के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। और लघुत्रयी के अंतर्गत कौन कौन आते हैं? इसके अंतर्गत दोस्तों आपका जो रघुवंशम है यह आ जाता है, कुमार संभवम है यह आता है, मेघदूतम जो होता है वह आता है, ठीक है। तो इसे भी आप लोग याद रखिए, इससे भी प्रश्न पूछा जाएगा। राजा दिलीप की पत्नी का नाम क्या था? तो राजा दिलीप की पत्नी का नाम दोस्तों सुदक्षिणा था। क्या था? सुदक्षिणा। इसे भी आप लोग याद रखिए। ये जो है राजा दिलीप दोस्तों ये गौ सेवा के लिए इतिहास में प्रसिद्ध है। चलिए नेक्स्ट है लता कुंजम और गुंजन्म दवदलिपुंजम चपलयन में अलंकार आपको बताना है। यमक अलंकार, अनुप्रास या फिर श्लेष। आपका जवाब होगा अनुप्रास अलंकार, ठीक है। इसमें जो है अनुप्रास अलंकार है। तो अनुप्रास अलंकार किसे कहते हैं? जब एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति होती है तो वहां पे, या एक ही व्यंजन की आवृत्ति होती है तो वहां पे क्या कौन सा अलंकार होता है? अनुप्रास अलंकार होता है, ठीक है। चलिए, जीवेशु मानवा श्रेष्ठा वाक्य में रेखांकित पद में विभक्ति विधायक सूत्र है। लास्ट प्रश्न है, आपको इसमें बताना है, तो इसमें आपका जवाब है यतस्य निर्धारणम, ठीक है। तो यह विधायक सूत्र इसमें प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से दोस्तों आपका तीस प्रश्न संस्कृत का कंप्लीट हो गया। वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में लिखकर जरूर बताइए। अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट में बताइए कि कैसा लगा। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।